जब हम जीवन के कठिन मोड़ पर खड़े होते हैं, जहां सही और गलत के बीच की लकीर धुंधली हो जाती है, तब हमें दिशा दिखाने वाले महत्वपूर्ण तत्व होते हैं हमारे मूल्य और हमारी नैतिकता। जब व्यक्ति अपने मूल्य और नैतिकता को समझ लेता है तो वह न केवल अपने लिए बल्कि समाज के लिए भी एक उदाहरण बनता है, क्योंकि ये वो आधार है जिन पर आपके पूरे व्यक्तित्व और प्रशासनिक करियर की नींव रखी जाती है। आज हम इन्हीं मूल्यों और नैतिकताओं के बारे में चर्चा करेंगे जो UPSC एथिक्स पेपर के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। शुरुआत करते हैं एक ऐसे मूल्य से जो बेहद महत्वपूर्ण है, Honesty यानी ईमानदारी। ईमानदारी का अर्थ है सत्य बोलना और उसी के अनुसार कार्य करना। इसका अर्थ केवल झूठ नहीं बोलना, धोखा ना देना, चोरी या धोखाधड़ी से बचना नहीं है, बल्कि इसमें दूसरों के प्रति सम्मान प्रकट करना और सेल्फ अवेयरनेस भी शामिल है। ईमानदारी का महत्व इसलिए भी बढ़ जाता है क्योंकि यह विश्वास की नींव है और सामाजिक संबंधों में बहुत महत्वपूर्ण है। अब नैतिकता के परंपरागत यानी क्लासिकल फ्रेमवर्क में ईमानदारी का क्या महत्व है, इसे समझना भी बेहद जरूरी है। अरस्तु द्वारा प्रस्तुत सद्गुण नीतिशास्त्र या सदाचार युक्त नैतिकता यानी वर्च्यू एथिक्स के अनुसार ईमानदारी एक ऐसा सद्गुण है जो व्यक्ति में अन्य सद्गुणों का भी विकास करता है। इसके अनुसार ईमानदारी न होने पर एक व्यक्ति अविश्वासी बन सकता है। वहीं दूसरी ओर बहुत अधिक ईमानदारी के कारण एक व्यक्ति लोगों की भावनाओं की कीमत पर अनावश्यक रूप से सत्य बातें सामने रख देता है, जिसका परिणाम लाभदायक नहीं होता। परिणामवाद सिद्धांत यानी कॉन्सिक्वेंशियलिस्ट थियरी को समझें तो यह सिद्धांत हमें परिस्थिति और परिणाम के आधार पर थोड़ा अधिक या थोड़ा कम ईमानदारी के साथ व्यवहार करने की सलाह देता है, क्योंकि कई बार सत्य नुकसानदायक हो सकता है। वहीं दूसरी ओर इमैनुअल कांट के डिओंटोलॉजी के अकॉर्डिंग ईमानदारी को एब्सोल्यूट एथिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी माना गया है। अब आगे हम जीवन में ईमानदारी से जुड़े कुछ उदाहरणों को समझने का प्रयास करें तो आईएएस अधिकारी अनिल स्वरूप की कहानी प्रेरणा देती है, जिन्होंने कोयला ब्लॉक आवंटन के लिए पारदर्शी ई नीलामी प्रणाली लागू की। आगे बढ़ते हुए अब बात करते हैं एक अन्य मूल्य सत्यनिष्ठा यानी Integrity की। सत्यनिष्ठा का अर्थ है निरंतर ईमानदार होना और बिना किसी कॉम्प्रोमाइज के अपने मूल्यों और सिद्धांतों का पालन करना। सत्यनिष्ठा के कुछ विशेष गुण होते हैं ईमानदारी, निष्पक्षता, शालीनता और नैतिक सिद्धांतों आदि का पालन करना। सत्यनिष्ठा से जुड़े कई उदाहरण हमारे सामने आए हैं, जैसे कि शहीद हेंसू कालाफानी। उन्होंने अत्याचार के विरोध में खड़े होते हुए यातनाएं सही परंतु सत्य का मार्ग नहीं छोड़ा। दूसरा है चौरी चौरा घटना। 1922 के बाद असहयोग आंदोलन को वापस लेना महात्मा गांधी की सत्यनिष्ठा और अहिंसा के प्रति उनकी दृढ़ प्रतिबद्धता को दर्शाता है।
अब अन्य मूल्य Probity यानी शुचिता के बारे में बात करते हैं। यह ईमानदारी से थोड़ा भिन्न है। इसका अर्थ है मजबूत नैतिक सिद्धांतों का पालन करना, जिसमें ईमानदारी, शालीनता, चरित्र और व्यवहार में ईमानदारी शामिल होती है। शुचिता न केवल एक एसेंशियल कंपोनेंट है, बल्कि एक एफिशिएंट और इफेक्टिव गवर्नेंस सिस्टम के लिए भी आवश्यक है। जेसिंडा आर्डन, न्यूजीलैंड की पूर्व प्रधानमंत्री ने 2023 में इस्तीफा देकर देश की जरूरतों को प्राथमिकता दी, जो शुचिता का एक उदाहरण है। ऐसे ही Shanmugam Manjunath Indian Oil Corporation के अधिकारी, इन्होंने पेट्रोल में मिलावट के खिलाफ लड़ाई लड़कर ईमानदारी के प्रति अपनी प्रतिबद्धता और साहस दिखाया। जवाबदेही, Accountability एक अन्य महत्वपूर्ण मूल्य है। ये अपने कार्यों के लिए उत्तरदायी होने के बारे में है, चाहे वह सरकारी अधिकारी हो, कॉरपोरेट एग्जीक्यूटिव हो या नागरिक हो, सभी को अपने निर्णयों के लिए जवाबदेह होना चाहिए। जवाबदेही यह भी सुनिश्चित करती है कि जो लोग सत्ता में हैं वे अपने कार्यों के लिए जिम्मेदार हों और जनता के प्रति जवाबदेह रहें। अब कुछ उदाहरण देखते हैं जीवन में जवाबदेही के। मोरारजी देसाई, जो 1977 से उनासी के दौरान भारत के प्रधानमंत्री थे, वे नियमित रूप से प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे ताकि पारदर्शिता को बढ़ावा मिल सके और जनता के प्रति उनकी जवाबदेही सुनिश्चित हो सके। डॉक्टर विक्रम साराभाई, जिन्होंने इसरो की पहली अंतरिक्ष उड़ान की असफलता की पूरी जिम्मेदारी ली, ये दर्शाता है कि उन्होंने किस प्रकार जवाबदेही को अपने जीवन का हिस्सा बनाया। अन्य मूल्य है Empathy यानी समानुभूति। इसका अर्थ है दूसरों की मानसिक स्थितियों या भावनाओं को समझने और उनका अनुभव करने की क्षमता। समानुभूति के दो प्रकार होते हैं। पहला है भावनात्मक समानुभूति। यह वह स्थिति है जब हम न केवल दूसरों की भावनात्मक स्थितियों या परिस्थितियों को समझते हैं, बल्कि उन्हीं भावनाओं और संवेदनाओं का अनुभव भी करते हैं। दूसरा है संज्ञानात्मक समानुभूति, के दूसरों की मानसिक स्थिति को पहचानने और उसे ठीक से समझने की क्षमता को संदर्भित करती है, भले ही हम उनकी भावनाओं का अनुभव ना करें। कुछ उदाहरण देखें तो सी एफ एंड्रूज, जिन्हें दीनबंधु के नाम से भी जाना जाता है, उन्होंने महात्मा गांधी के साथ मिलकर ब्रिटिश शासन के खिलाफ संघर्ष किया। उन्होंने गिरमिटिया मजदूरों और समाज के कमजोर एवं असहाय वर्गों के प्रति गहरी समानुभूति दिखाई। सहिष्णुता यानी Tolerance भी एक अन्य महत्वपूर्ण मूल्य है। इसका मतलब है उन लोगों के प्रति निष्पक्ष, वस्तुनिष्ठ और उदार रवैया रखना जिनकी राय, व्यवहार, जाति, धर्म, राष्ट्रीयता या अन्य विशेषताएं हमसे अलग हैं। बहुलवादी समाज में सहिष्णुता का महत्व सद्भाव और सामाजिक एकजुटता को बढ़ावा देने में निहित है। सहिष्णुता के कुछ प्रमुख उदाहरण इस प्रकार हैं। नेल्सन मंडेला, दक्षिण अफ्रीका के प्रथम राष्ट्रपति ने रंगभेद के अंत के बाद Empathy और सुलह की बेहतरीन मिसाल पेश की। भारत में सुप्रीम कोर्ट द्वारा ट्रांसजेंडर लोगों को थर्ड जेंडर की मान्यता प्रदान करना और समलैंगिक संबंधों को अपराध की श्रेणी से बाहर करना सहिष्णुता और समावेशिता के उदाहरण हैं।
आयुष्मान भारत योजना समानुभूतिपूर्ण नीति निर्माण का एक उत्कृष्ट उदाहरण है। इसके तहत 12 करोड़ से अधिक गरीब और कमजोर परिवारों को आवश्यक स्वास्थ्य सेवाएं प्राप्त होती हैं। उम्मीद करती हूँ आज का ये विषय आप सभी को पसंद आया होगा। फिर मिलते हैं एक नए विषय के साथ, तब तक के लिए जुड़े रहिए Vision IAS के साथ।